लास्ट क्लास में हमने जो s.h.m वाले टॉपिक पढ़ रहे हैं, s.h.m में हमने वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट ये दो टॉपिक ऑलरेडी लास्ट क्लास में हम लोगों ने पढ़ रखा है my dear. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एनर्जी के बारे में कि s.h.m में एनर्जी कितनी होती है, यानी कि जब कोई पार्टिकल ऑसिलेट करता है my dear तो उसके पास पोटेंशियल एनर्जी कितनी होती है और काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, और दोनों को जोड़ दीजिएगा तो टोटल एनर्जी भी हमें मिल जाएगी। पर उस वाले टॉपिक से पहले एक छोटी सी टॉपिक लास्ट क्लास में रह गई थी, वो है एक्सेलरेशन इन s.h.m। तो सबसे पहले जल्दी से हम लोग एक्सेलरेशन वाला टॉपिक कंप्लीट कर लेते हैं आज की क्लास में my dear. तो देखिए, कोई भी बॉडी ऑसिलेट करती है s.h.m के अंदर my dear, तो उसका डिस्प्लेसमेंट x is equal to हम लोग लिखते हैं ए साइन ओमेगा टी। चाहे तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट x में लिख लीजिए, चाहे इसी को y में भी लिखिएगा तो भी वैल्यू क्या होगी, यही होगी। और ये इक्वेशन जब आप लिखते हैं तो इस a को क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड बोलते हैं। A को क्या बोलते हैं my dear, amplitude बोलते हैं, या मैक्सिमम वैल्यू कह लीजिए, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ डिस्प्लेसमेंट। किसका, डिस्प्लेसमेंट का मैक्सिमम वैल्यू या एम्पलीट्यूड बोलते हैं किसको, ए को। हमने लास्ट क्लास में ये डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन हो गई s.h.m में, मतलब वेलोसिटी चाहिए तो वेलोसिटी is equal to क्या होता है, rate of change of displacement या डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। सिंपली हम लोग बोलते हैं कि वेग is equal to विस्थापन बटा समय। तो क्या हो जाएगा, dx upon dt, यानी कि इसका डिफरेंशिएशन टाइम के रेस्पेक्ट में, जैसे x का डिफरेंशिएशन आपने टाइम के रेस्पेक्ट में किया तो a के साथ में आ जाएगा ओमेगा और साइन का डिफरेंशिएशन कॉस ओमेगा टी। तो ये वेलोसिटी का हमें मिल गया था लास्ट क्लास में, हमने ये वेलोसिटी वाला टॉपिक भी पढ़ लिया है ऑलरेडी। हमें पढ़ना है कुल मिला के क्या, एक्सेलरेशन my dear. तो acceleration a is equal to क्या होता है, dv by dt होता है। क्या होता है, rate of change of velocity, वेग में परिवर्तन की दर क्या कहलाती है, त्वरण कहलाती है। वेग में परिवर्तन की दर त्वरण कहलाती है। Rate of change of velocity is called acceleration. तो एक्सेलरेशन is equal to क्या हो जाएगा, dv by dt। बोला फर्स्ट वेलोसिटी कितनी है, a omega cos omega t, यानी कि डिफरेंशिएशन करना है हमें टाइम के रिस्पेक्ट में किसका, a omega cos omega t का। बोला ठीक है कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ए कांस्टेंट है, एम्पलीट्यूड ओमेगा भी कांस्टेंट है, दोनों क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। तो ओमेगा ए को बाहर कर लिया हमने। बोला ठीक है सर, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको करना है कॉस ओमेगा टी का। तो कॉस ओमेगा टी का जब डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या मिलेगा, साइन ओमेगा टी, और ये ओमेगा टी का फिर से करेंगे तो क्या मिलेगा, ओमेगा मिलेगा। तो हमारा एक्सेलरेशन क्या हो गया, ओमेगा इंटू ओमेगा माइनस के साथ में a omega square into sine omega t. ये एक्सेलरेशन हमें मिल गया। क्या मिल गया, ये एक्सेलरेशन की इक्वेशन मिल गई s.h.m में। कॉस का डिफरेंशिएशन माइनस साइन होता है, कॉस का डिफरेंशिएशन माइनस साइन, और ब्रैक <coughs> अंदर एंगल में ओमेगा है, ओमेगा कांस्टेंट है तो कांस्टेंट साथ में मल्टीप्लाई में भी आएगा। ए ओमेगा पहले से था, ओमेगा और आ गया, ए ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा माइनस के साथ। तो ये होता है एस एच एम में एक्सेलरेशन का इक्वेशन क्या हो जाएगा, A equal to A omega square sine omega T होता है माय डियर, ठीक है। अगर इसी को हम लोग देखेंगे, अगर इसको मैं ध्यान से लिख, लिखने की कोशिश करूं और किसी और फॉर्म में, तो जरा देखिए क्या हो जाएगा। यहाँ देखिए x is equal to क्या था, ए साइन ओमेगा टी, तो ए साइन ओमेगा टी, यहाँ देखिए ए और ए sine omega T, A sine omega T की जगह पे क्या लिख सकता हूँ, बोला सर एक्स लिख सकते हैं। तो ए is equal to क्या हो जाएगा, माइनस का ओमेगा स्क्वायर वैसे रह गया और ए साइन ओमेगा टी की जगह पे क्या लिख दिया, एक्स लिख दिया। चाहे वाई लिख सकते हैं चाहे एक्स लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी एक्सेलरेशन को ये टाइम के फॉर्म में, ये एक्सेलरेशन का वह इक्वेशन है टाइम के फॉर्म में, यही एक्सेलरेशन एक्स यानी कि डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में हो गया। एक्सेलरेशन का इक्वेशन ये है टाइम के फॉर्म में, और यही एक्सेलरेशन किसके फॉर्म में है, ये डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में आपका एक्सेलरेशन की वैल्यू है ओमेगा स्क्वायर एक्स। अगर आप माइनस साइन नेग्लेक्ट कर दें यहाँ पे, तो यहाँ से ओमेगा is equal to क्या हो जाएगा, omega square is equal to A by X हो जाएगा। और या, या हो सकता है आपको नहीं दिखे नीचे में, मैं इधर लिख देता हूँ, यहाँ से omega square is equal to A by X या omega is equal to root under A by X, ये भी हो जाएगा। तो ओमेगा की वैल्यू हम लोग एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, यहाँ से हमें बातें निकल के आ रही है। तो फटाफट से एक्सेलरेशन क्या होता है, एस एच एम में एक्सेलरेशन की इक्वेशन क्या होती है, टाइम के फॉर्म में A omega square sine omega T और डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स। चाहे आप एक्स की जगह पे वाई भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फटाफट से नोट डाउन कीजिए इसे, मैं हट जाता हूँ, वीडियो पॉज कीजिए, नोट्स बनाइए, नोट्स बनाइए। चलिए आगे की पढ़ाई अब हम लोग पढ़ लेते हैं। अब मैं इसे मिटा देता हूँ, ठीक है, आप लोग लिख लेंगे इसे, वीडियो पॉज करके नोट्स बना लीजिएगा। चलिए, तो ये तो बात हो गई एक्सेलरेशन की। अगर हमसे पूछा जाए टाइम पीरियड, अगर टाइम पीरियड एस एच एम में पूछ दिया टाइम पीरियड, तो टाइम पीरियड हमने पहले भी पढ़ा है, time period T pi by omega होता है। Time period T is equal to क्या होता है, टू पाई बाई ओमेगा। और मैंने अभी ओमेगा की वैल्यू इसलिए यहाँ पे लेकर के लिखा हुआ था, क्या लिखा हुआ था, two pi root under omega की वैल्यू क्या आई थी my dear, A by X आई हुई थी। तो ये चला जाएगा ऊपर, तो टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, two pi root under X by A. इसका मतलब क्या हो गया, two pi root under X क्या है हमारा, डिस्प्लेसमेंट है, एक्स क्या है, डिस्प्लेसमेंट है, और ए क्या है, एक्सेलरेशन है।
त्वरण है। तो ये आ गया हमें टाइम पीरियड का फार्मूला, एक्सेलरेशन और डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में आ जाता है टाइम पीरियड का फॉर्मूला। इसे भी लिखना है आसानी से लिख सकते हैं, कॉपी में कोई दिक्कत नहीं है। देखिए आईआईटी के अंदर, नीट के अंदर एसएचएम से क्वेश्चन जो आएगा तो यहीं से आएगा। जो मैं पढ़ा रहा हूँ my dear, यहीं से क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत आसानी से दिख जाएगा आपको, यहीं से क्वेश्चन आने वाला है my dear. बस इस कुछ चुनिंदा फार्मूले हैं उसी का कॉन्सेप्ट यूज किया जाता है या डायरेक्टली ये फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन भी आता है एग्जामिनेशन के अंदर, ठीक है। तो हमने जो पढ़ लिया कि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन और टाइम पीरियड साथ साथ में क्या होता है, ये कुछ टॉपिक्स हमने कंप्लीट कर लिया है। अब बात करते हैं किसकी, जिसके लिए आज का लेक्चर बनाया गया है, वीडियो है आज का, क्या My Dear, energy के बारे में My Dear. तो फटाफट से आप शुरू करते हैं, energy के बारे में पढ़ लेते हैं और energy की क्या इक्वेशंस होती हैं वो हमें पढ़ना है। मेनली आपको एसएचएम में इक्वेशंस, इक्वेशन, इक्वेशन, ये एक ज़्यादा चीज़ें आपको पढ़नी है। नॉर्मली हमेशा एसएचएम के अंदर आपको बहुत सारे इक्वेशंस जाननी है, ठीक है। तो नेक्स्ट हेडिंग बनाएंगे energy, energy in SHM, simple harmonic motion के अंदर energy. बात करेंगे किसकी, सबसे पहले पोटेंशियल energy की। किसकी बात करेंगे? पोटेंशियल energy, स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। पी से लिखिए चाहे यू से लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। स्थितिज ऊर्जा की बात करते हैं हमारे यार, ठीक है। तो अगर हमें ये बतानी है स्थितिज ऊर्जा, तो ये जैसे हमने आपको एक्सेलरेशन का इक्वेशन लिखा था डिस्प्लेसमेंट टाइम के फॉर्म में, उसी तरीके से हम लोग यहाँ energy का भी कॉन्सेप्ट लेकर के आने वाले हैं my dear, ठीक है। तो अभी आप सुनिए मेरी बात, क्या जानते हैं displacement x is equal to क्या होता है, ए साइन ओमेगा टी होता है। Displacement x is equal to क्या होता है, ए साइन ओमेगा टी होता है, ठीक है। बोला सर ये तो हमको पता है पहले से कि displacement x is equal to A sine omega T. अब आपको पहले से एक कॉन्सेप्ट और पता होना चाहिए, क्या पोटेंशियल energy का कॉन्सेप्ट या वर्क डन का कॉन्सेप्ट। अगर आप जानते हैं कि sir work done, work done होता है force into displacement, force into displacement होता है। आप डिस्प्लेसमेंट जितना कर लीजिए उसके अकॉर्डिंग हमारा वर्क डन का वैल्यू हमें करना पड़ता है। तो अब ये जो फोर्स का कॉन्सेप्ट होता है वो यहाँ पे इस एसएचएम में हम लोग नॉर्मली स्प्रिंग को खींचते हैं और छोड़ देते हैं तो वाइब्रेशन होता है, simple harmonic motion होता है वहाँ पे, तो वो उस उसके अकॉर्डिंग इस फोर्स की वैल्यू हम ले लेकर के आते हैं और इस फोर्स को हम लोग रीस्टोरिंग फोर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रीस्टोरिंग फोर्स बोलते हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे अपना इक्वेशंस लिखने वाले हैं कि x is equal to जो ए साइन ओमेगा टी है, x is equal to जो ए साइन ओमेगा टी है, उसकी इक्वेशंस क्या बनेगी वो देखेंगे हम लोग।
X equal to A sine omega t हमारा क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन होता है, ठीक है, चाहे y equal to A sine omega t होता है, कोई दिक्कत उसमें नहीं है। अब हम लोगों ने निकालना है पोटेंशियल एनर्जी का कंसेप्ट। तो मैं तो डायरेक्टली एक लाइन में आपको निकाल लेता, लेकिन आपको समझने के लिए ये चार्ज काफ़ी ज़रूरी है कि कैसे इक्वेशंस ड्राइव हो पाएगी। तो सबसे पहले x equal to ये होता है। अगर मैं वेलोसिटी की बात करूं तो वेलोसिटी इक्वल टू आप क्या बोलते हैं सर कि d x by d t होता है, और ये निकल के कितना आता है आप सभी को पता है पहले से, A omega cos omega t आता है। ये वेलोसिटी की इक्वेशन आती है। बोला सर अभी अभी आपने एक्सेलरेशन की इक्वेशन निकाले थे, एक्सेलरेशन क्या था, d v by d t था, वो कितना निकल के आया था, minus A O A omega square sine omega t. या इसी एक्सेलरेशन की वैल्यू हमने निकाला था क्या, A omega A sine omega t को हमने एक्स पुट कर दिया था, तो क्या हो गया था, माइनस का ओमेगा स्क्वायर एक्स। ये था एक्सेलरेशन की वैल्यू, ये एक्सेलरेशन था एस एच एम में। अब देखेंगे रीस्टोरिंग फोर्स, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपकी चर्चा की, restoring force F is equal to क्या हो जाएगा, mass into acceleration. Force is equal to क्या होता है, बोला सर मास इंटू एक्सेलरेशन होता है। Force is equal to mass into acceleration. मैं जैसे बताऊं आपको कि अगर आपका ये सिंपल पेंडुलम है, ये मूव कर रहा है यहाँ से यहाँ तक, ये बॉब है मूव कर रहा है, तो ये इसका मीन पोजीशन होता है। तो मीन पोजीशन जो आपका बॉडी हमेशा किधर की ओर मूव करना चाहती है, अपने मीन पोजीशन की ओर जाना चाहती है। डायरेक्शन उसका, तो एक्सेलरेशन का जो डायरेक्शन होता है वो ऑलवेज माइनस साइन लगा हुआ है, इसका मतलब एक्सेलरेशन का डायरेक्शन हमेशा टुवर्ड्स द मीन पोजीशन होता है। लेकिन हमें मीन पोजीशन के अगेंस्ट में वर्क डन करवाना होता है, उल्टा डायरेक्शन में करवाना होता है। तो जो रीस्टोरिंग फोर्स होता है वो मास इंटू एक्सेलरेशन हो जाएगा। तो force is equal to mass, mass और एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी होती है, बोला सर ओमेगा स्क्वायर एक्स होती है माइनस के साथ, तो माइनस लगा दीजिए, F M omega square x हो गया। बोला यहाँ पे सर ये तो आपका फोर्स है, यहाँ पे हम लोग एक कांस्टेंट मानते हैं के, और के को मानते हैं एम ओमेगा स्क्वायर। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है माय डियर। ये अगर आपको एस एच एम में अगर आईआईटी के क्वेश्चंस को डील करना है माय डियर, तो ये वैल्यू आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। के के एक कांस्टेंट है जिसको हम लोग M omega square, mass into omega square, इसको हम लोग बोलेंगे के। इसका नाम देंगे स्प्रिंग कांस्टेंट। क्या नाम देंगे इसको, स्प्रिंग कांस्टेंट नाम देते हैं। तो इस स्प्रिंग कांस्टेंट ये वैल्यू काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है जब हम लोग स्प्रिंग वाला टॉपिक पढ़ेंगे, जहाँ पे सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशंस हम लोग देखेंगे या फ्री फोर्स डैम्प्ड ऑसिलेशंस की बात करते हैं, वहाँ पे जब वहाँ पे आप बात करेंगे तो के काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। किस केस में, सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन के केस में स्प्रिंग का, और वहीं से क्वेश्चन एग्जाम में मिलता रहता है आपके एग्जाम के अंदर माय डियर। तो के इज इक्वल टू क्या हो गया, एम ओमेगा स्क्वायर हो गया, ठीक है।
वैल्यू सर पुट कर दीजिए। मैं आप इधर वाला पहले नोट डाउन कर लीजिए, फिर ये नोट डाउन कर लेंगे। आप वीडियो पॉज कीजिए, नोट्स बनाइए। देखिए जब तक आपके कॉपी में नोट्स नहीं बना होगा तब तक कोई फ़ायदा नहीं है वीडियो देखने का माय डियर। आप वीडियो देखिए, वीडियो पॉज कीजिए और नोट्स बनाइए, तभी तो आप उसका बार बार रिवीजन कर पाएंगे। चलिए उधर उस साइड वाला मैं हट गया हूँ, आप उस साइड का आप बना लेंगे, नोट डाउन कर लेंगे, फिर मैं इसे मिटा देता हूँ। चलिए तो सर क्या हो गया, एफ की वैल्यू क्या मिल गई मुझे, रीस्टोरिंग फोर्स एफ की वैल्यू क्या मिल गई, F is equal to minus M omega square. M omega square को क्या मान लिया था मैंने, के मान लिया था, तो क्या मिल गया, माइनस का K X. F is equal to minus K X. ये आता है हमारा, ये होता है रीस्टोरिंग फोर्स एस एच एम के अंदर या सिंपल स्प्रिंग के अंदर restoring force F is equal to K X. वहां पे हम नॉर्मली बोलते हैं कि जो एक्स है वो सर क्या है, एलोंगेशन होती है, और एलोंगेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है फोर्स, कांस्टेंट आता है जिसे स्प्रिंग कांस्टेंट बोलते हैं। तो डायरेक्टली इक्वेशन हम लोग वहीं से बता देते हैं, लेकिन यहाँ से एस एच एम में इसको कैसे निकाला जाता है वो आपको मैंने यहाँ पे बताया, F is equal to minus K X होता है। अब बात करते हैं किसकी, वर्क डन की, किस है, तो मान लेंगे let dW is the work done for dx displacement against the restoring force। ठीक है, इस रीस्टोरिंग फोर्स, रीस्टोरिंग फोर्स क्या करता है, इस बॉडी को, इस पार्टिकल्स को अपने मीन पोजीशन की तरफ लेके जाने की कोशिश करता है। रीस्टोरिंग फोर्स क्या करता है, उसको रीस्टोर करता है। मान लीजिए ये ऐसे था, मार कर मारा, इधर जाना चाहेगा तो रीस्टोरिंग फोर्स इसको वापस यहाँ लेके आना चाहेगा, तो जो वापस लेके आना चाह रहा था हम इसके अगेंस्ट ना लेकर के जा रहे हैं इसको, तो जो वर्क डन करना पड़ेगा, ये हमारा पेंडुलम अगर ऐसा है, इसको आपको यहाँ से यहाँ मूव करवाना है तो वर्क डन करना पड़ेगा, लेकिन रीस्टोरिंग फोर्स इधर की ओर होगा, तो इस रीस्टोरिंग फोर्स के अगेंस्ट इसको हमें वर्क करना पड़ता है। इसलिए हमने मान लिया है कि डी डब्ल्यू क्या है, वर्क डन है। हिंदी में अगर लिखना चाहें तो लिख लेंगे हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स माय डियर कि डीएक्स विस्थापन करने में किया गया कार्य dw है। माना कि लगा लेंगे पहले कि माना कि dx विस्थापन में किया गया कार्य dw है, तो क्या हो जाएगा dw। हमें क्या पता है सर कि work done is equal to क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। और यहाँ देखिए अगेंस्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं, विरुद्ध इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए क्या ले लेंगे, माइनस ले लेते हैं। क्या लेते हैं? माइनस, क्योंकि रीस्टोरिंग फोर्स के अगेंस्ट हमें वर्क डन करना पड़ता है। तो D W equal to minus का एफ डी एक्स, कार्य बराबर बल गुना विस्थापन, work is equal to force into displacement. वही फार्मूला लिखा है, कोई अलग फार्मूला नहीं है माय डियर। बोला ठीक है, तो D W equal to force की वैल्यू कितनी है? फोर्स की वैल्यू है माइनस का के एक्स, तो ये माइनस साइन पहले से है और एफ के जगह पे क्या लिखिएगा आप, के एक्स इंटू डी एक्स। ठीक है, मैं इधर वाला मिटा देता हूं, आप वीडियो पॉज करके लिख चुके होंगे आशा करते हैं। ठीक है, चलिए अब बोला सर ये आ गया, तो डी डब्ल्यू इक्वल टू क्या मिल गया हमें, डी डब्ल्यू इक्वल क्या मिल गया, के एक्स डी एक्स। बोला ठीक है सर, हमें टोटल वर्क डन चाहिए और जो टोटल वर्क डन होगा वही क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी होगा। तो टोटल वर्क डन के लिए हम लोग क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे। क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन। कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेकर के एक्स तक, जीरो से लेकर के एक्स तक। हमें नहीं पता कितना डिस्प्लेसमेंट करवाना है, तो हम मान लेते हैं एक्स डिस्प्लेसमेंट। इक्वेशन में तो डिस्प्लेसमेंट की एक्स ही माने हैं ना, डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन एक्स इक्वल टू क्या माने हैं, ए साइन ओमेगा टी। क्या माना हुआ है, ए साइन ओमेगा टी। तो ये डिस्प्लेसमेंट एक्स करवानी है हमें, तो जीरो से लेकर के एक्स तक डिस्प्लेसमेंट का हमने ले लिया है। डी ओमेगा क्या हो जाएगा, ओमेगा, के कॉन्स्टेंट है, एक्स का इंटीग्रेशन होगा एक्स स्क्वायर बाई टू। ये सब कुछ आपको पहले से आता है माय डियर। के कांस्टेंट बाहर हो जाएगा, इंटीग्रेशन किसका होगा, एक्स डी एक्स का, कहां से कहां तक, जीरो से एक्स तक का। तो W equal to K X का integration x square by two, power एक बढ़ जाता है और बढ़े हुए पावर से डिवाइड कर देते हैं। यहाँ x का पावर वन है तो वन में वन जोड़ेंगे तो दो हो जाएगा और दो से डिवाइड कर दीजिएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बाई टू हो जाएगा। लिमिट पुट कर दीजिए जीरो से एक्स। बोला सर कोई दिक्कत थोड़े ना है, इस एक्स को एक्स के रिप्लेस कीजिएगा वहीं रहेगा। तो बोला कोई बात नहीं है, कुछ बच्चे नहीं समझ पाएंगे इसलिए मैं इसको लिख ही देता हूँ पूरा। ये x के जगह पे अपर लिमिट पुट कीजिए। बोला सर x ही है तो एक्स स्क्वायर बाई टू ही रहेगा। उसके बाद माइनस का साइन देते हैं, फिर लोअर लिमिट रखते हैं, तो x के जगह पे लोअर लिमिट रखिए जीरो, तो जीरो ही हो जाएगा। बोला ठीक है सर, तो क्या मिल गया यहाँ से, तो यहाँ से इक्वेशन मिल गई, जीरो हटा दीजिए, क्या मिल गया, वर्क डन। यही वर्क डन किसके बराबर है, पोटेंशियल एनर्जी। पोटेंशियल एनर्जी को हमने किससे दिखाया था, यू से दिखाया था। जो वर्क डन है वही पोटेंशियल एनर्जी है, और कितना मिल गया है आपको, हाफ के एक्स स्क्वायर। क्या हो गया है, हाफ के एक्स स्क्वायर। ये होती है पोटेंशियल एनर्जी किसके अंदर, एस एच एम में माय डियर। एस एच एम में जब simple harmonic motion कोई पार्टिकल करता है तो उस पार्टिकल के पास एस एच एम के अंदर माय डियर कितनी पोटेंशियल एनर्जी होती है, उसकी वैल्यू कितनी होती है, हाफ के एक्स स्क्वायर। और ये जो इक्वेशन पोटेंशियल एनर्जी की आई है वो डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में आई है, एक्स के फॉर्म में आई हुई है, हाफ के एक्स स्क्वायर। अगर आप रिस्टोरिंग फोर्स की बात करेंगे तो माइनस के एक्स, और पोटेंशियल एनर्जी की बात करेंगे तो हाफ के एक्स स्क्वायर होती है एस एच एम के अंदर। मैं हट जाता हूं, वीडियो पॉज कीजिए, नोट्स बनाइए।
वीडियो पॉज करके नोट्स बनाएंगे माय डियर, वीडियो पॉज कीजिए, आराम से लिखिए, ठीक है। चलिए <clears throat> मैं इसे मिटा देता हूं। आगे अब हम लोग चर्चा करते हैं। बोला सर ये इक्वेशन जो आपने निकाला है वो किसके फॉर्म में है? In form of displacement, in form of displacement है। बोला सर इसको टाइम के फॉर्म में तो लिख दीजिए। बोला लिख देंगे, क्या दिक्कत है। W is equal to potential energy is equal to half K X square है, तो हाफ के और एक्स, एक्स यानी कि डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट के जगह पे हम लोग क्या पुट करते हैं, ए साइन ओमेगा टी। तो ए साइन ओमेगा टी का क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर। तो पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगा, हाफ के स्क्वायर कर दीजिए, A square sine square omega T. बोला सर नहीं, हमें तो के को भी रिप्लेस करना है। बोला कर दीजिए, के को भी रिप्लेस कर दीजिए, हाफ के और के के जगह पे एम ओमेगा स्क्वायर, तो M omega square A square sine square omega T. ये आ गया फॉर्म और किसके फॉर्म में, in form of, in form of time. तो पोटेंशियल energy SHM में ये है डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में, और ये इक्वेशन आती है टाइम के फॉर्म में, half M omega square A square sine square omega T my dear, ठीक है। चलिए तो ये आ गया पोटेंशियल एनर्जी हमने निकाल लिया कितनी होती है माय डियर, बहुत आसान था, कुछ भी नहीं करना था इसमें हमें। अब बात करते हैं किसकी, काइनेटिक एनर्जी की। काइनेटिक एनर्जी की थोड़ी सी चर्चा हम लोग अब कर लेते हैं। वीडियो पॉज करके ये वाला भी लिख लीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे क्या, काइनेटिक एनर्जी। आज के टॉपिक में, आज की वीडियो में हम लोग बस यही पढ़ने वाले हैं, पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, एसएचएम में उसके क्या इक्वेशंस होती हैं, इन्हीं इक्वेशंस का इस्तेमाल हम न्यूमेरिकल वगैरह में करते हैं, और बोर्ड एग्जामिनेशन जो इलेवेंथ का बोर्ड एग्जाम होगा सीबीएसई का, उसके अंदर भी ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं माय डियर, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं काइनेटिक एनर्जी की। किसकी बात करते हैं, काइनेटिक एनर्जी की। तो बच्चे बच्चे को पता है माय डियर क्या, काइनेटिक एनर्जी जो होता है सर वो हाफ एम वी स्क्वायर होता है। कितना होता है, half M V square kinetic energy होती है। बोला सर काइनेटिक एनर्जी होगी अगर इतनी हाफ एम वी स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा, हाफ एम वेलोसिटी। वेलोसिटी का इक्वेशन याद कीजिए आपको कि वेलोसिटी एसएचएम में कितना होता है। बोला sir A omega cos omega T होता है। कई बार पढ़ा चुका हूं, अभी सुबह से अभी लास्ट में भी दो तीन बार आपको लिख चुका। वेलोसिटी we equal to क्या होता है, ओमेगा कॉस ओमेगा टी होता है। बोला सर ये स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दीजिए, तो काइनेटिक एनर्जी आ गया हाफ स्क्वायर कर दीजिए, A square omega square Cos square omega t. तो बोला ये सर ये आ गया काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला, ये आ गया काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला किसमें, in term of time, in term of time, time के फॉर्म में। देखिए यहाँ पे टाइम है कॉस ओमेगा टी, तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला टाइम है। बोला नहीं सर, हमें तो मेनली जो है क्वेश्चन वगैरह में टाइम के फॉर्म में यूज नहीं करते हैं हम लोग, हम लोग डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में ज़्यादातर यूज करते हैं। तो इसको डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में आप मुझे बताइए कितनी वैल्यू मिलने वाली है। बोला कोई दिक्कत नहीं है, निकाल देंगे हम लोग इसे, ठीक है। देखिए जरा, kinetic energy is equal to half M A square omega square. बोला ठीक है sir, cos square omega t. अब देखिए, अब आपको पहले से पता होना चाहिए क्या सर कि cos square theta is equal to होता है one minus sine square theta. ये बच्चे से पता है, आठवीं में आपने ट्रिग्नोमेट्री के अंदर पढ़ा है, टेंथ में भी पढ़ा है और अब बाकी भी आगे भी आपने पढ़ा है इलेवंथ की शुरुआत में। Cos square theta is equal to one minus sine square theta. तो थीटा की जगह पे ओमेगा टी है हमारा, तो इस कॉस स्क्वायर ओमेगा टी को हम लोग चेंज करेंगे किसको, साइन के फॉर्म में। बोला सर क्यों चेंज कर रहे हैं साइन के फॉर्म में, क्योंकि साइन के फॉर्म में ही तो हमारा डिस्प्लेसमेंट था, x is equal to क्या था, ए साइन ओमेगा टी या y is equal to A sine omega t, sine के फॉर्म में था। हमें इसको डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में चेंज करना है, इसीलिए कॉस को पहले साइन के फॉर्म में चेंज कीजिए और साइन को डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में हम लोग बदल देने वाले हैं my dear, ठीक है। तो कॉस स्क्वायर ओमेगा टी को हम लोग क्या लिखेंगे, one minus sine square omega t लिख देंगे, ठीक है। अब जरा देखिए, अब जरा देखिए my dear, इसे मिटा देता हूं, one minus sine sine square omega t. अभी आपने क्या देखा था कि जो डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन होती है वो होती है x is equal to A sine omega t, ठीक है। तो जरा बताइए मुझे, क्या x by A is equal to क्या हो जाएगा, साइन ओमेगा टी नहीं हो जाएगा? बोला हो जाएगा सर, ए मल्टीप्लाई कर रहा था, ए इधर आएगा तो डिवाइड कर जाएगा, तो x by A is equal to sine omega t होगा। अब बोला सर दोनों तरफ स्क्वायर लगा दीजिए, तो दोनों तरफ स्क्वायर कीजिएगा तो x square upon A square equal to क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर ओमेगा टी। यानी साइन स्क्वायर इधर स्क्वायर करेंगे तो इसका भी स्क्वायर इसका भी स्क्वायर, तो sine square omega t equal to x square by A square. अब इस साइन स्क्वायर ओमेगा टी को रिप्लेस कीजिए किससे, x square by A square से, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी हमें क्या मिलने वाला है, half M A square omega square one minus sine square omega t के जगह पे क्या पुट करेंगे, x square minus A square, x square minus A square. अब इसको सोल्व कर लेंगे, सोल्व कर लीजिए, half M A square omega square, A square से वन में मल्टीप्लाई कर लेंगे तो A square minus X square upon में ए स्क्वायर हो जाएगा। अब ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ ए स्क्वायर है, यहाँ भी ए स्क्वायर है, कैंसिल हो जाएगा, कट जाएगा। तो यहाँ से हमारा फाइनल इक्वेशन बनेगा। देख लीजिए, यहाँ तक आपको लिखना है, पहले पहले आपको यहाँ तक लिखना है, यहाँ के बाद ऊपर से शुरुआत करनी है, राइट लेफ्ट साइड वाला, और लेफ्ट साइड वाला लिखते लिखते लास्ट लाइन जो लिख रहा हूँ यहाँ से, वो क्या लिख रहा हूँ, काइनेटिक एनर्जी जो हमें मिली है वो हाफ क्या मिली है, एम, इस ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो गया है, M omega square A square minus X square, ये मिल गया काइनेटिक एनर्जी। किस फॉर्म में, डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में। चाहे तो आप एम ओमेगा स्क्वायर को के से भी रिप्लेस कर सकते हैं, किससे रिप्लेस कर सकते हैं, के से। तो क्या आ जाएगा, half K A square minus X square. तो ये किस फॉर्म में है, डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में है। ये इक्वेशन टाइम के फॉर्म में थी और ये इक्वेशन डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में है आपकी काइनेटिक energy My Dear. तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, half K A square minus X square होती है। फटाफट से वीडियो पॉज कीजिए और लिखिए। हाँ, मैं देख पा रहा हूँ आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो पॉज करके नोट्स बनाइए। काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई, half K A square minus X square. मैं हट चुका हूं, चलिए अब लास्ट लास्ट बात क्या रह गई My Dear, लास्ट बात रह गई टोटल एनर्जी की कि सर टोटल एनर्जी कितना होगा। तो हम सभी को पता है क्या कि जो टोटल एनर्जी होगा वो पोटेंशियल एनर्जी हाँ plus kinetic energy, kinetic energy में potential energy को जोड़ देंगे तो हमें टोटल एनर्जी मिल जाएगा। टोटल एनर्जी को अगर हम लोग ई से केवल लिखें तो पोटेंशियल एनर्जी, याद कीजिए हमारी पोटेंशियल एनर्जी कितनी आई हुई थी, बोला सर वहां पे पोटेंशियल एनर्जी आई थी हाफ के एक्स स्क्वायर, कितनी आई थी, हाफ के एक्स स्क्वायर। ये पोटेंशियल एनर्जी हमारा आया हुआ था, उसके जगह पे हमने लिख दिया plus kinetic energy, kinetic energy कितनी निकल के आई हुई है, half K A square minus X square. ये पोटेंशियल एनर्जी हमने निकाल के दिखाया आपको, ये काइनेटिक एनर्जी निकाल के दिखाया, दोनों को जोड़ दीजिएगा तो टोटल एनर्जी आ जाएगा एस एच एम में। तो टोटल एनर्जी देखिए <clears throat> ध्यान से देखिए, half K A square minus half K X square. तो चलिए एक स्टेप और ही बढ़ा देता हूं, किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन आपके लिए नहीं छोड़ेंगे।
हाफ के एक्स स्क्वायर, ठीक है। अलग अलग तोड़ दिया, ब्रैकेट को ओपन कर दिया, हाफ के से ए स्क्वायर में मल्टीप्लाई होगा और इसी हाफ के से एक्स स्क्वायर में भी मल्टीप्लाई होकर के दोनों को अलग अलग लिख दिया। तो हाफ के एक्स स्क्वायर प्लस का और हाफ के एक्स स्क्वायर माइनस का क्या हो गया, कैंसिल हो गया, कट गया। तो एनर्जी, टोटल एनर्जी कितनी मिल गई, हाफ के ए स्क्वायर। ये होती है एस एच एम में टोटल एनर्जी का इक्वेशन, हाफ के ए स्क्वायर, और ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा माय डियर। कोई बॉडी अगर ऑसिलेट करती है तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी किसकी वजह से होगी, जो उसका मीन पोजीशन से उससे कितनी दूरी पर वो हुआ है उस, उसकी वजह से जो अब उसके अंदर एनर्जी होगी उसको पोटेंशियल एनर्जी बोलेंगे, और जो मूव कर रहा होगा जिस वेलोसिटी के साथ उसके वजह से उसके पास काइनेटिक एनर्जी होगी। तो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी हमेशा मिलके कांस्टेंट होगा। तो एस एच एम में टोटल energy, एस एच एम में टोटल एनर्जी ऑलवेज कांस्टेंट रहेगा, कितना, हाफ के ए स्क्वायर। कितना होगा, हाफ के ए स्क्वायर होता है माय डियर। तो आज की क्लास में हम लोग इतना ही पढ़ेंगे। आज हमने पढ़ा एक्सेलरेशन क्या होता है और साथ साथ में potential energy, kinetic energy, total energy क्या होती है एस एच एम के अंदर। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये सब, जितने सारे इक्वेशंस मैंने ड्राइव करके आपको दिखाए सभी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में माय डियर, लेकिन आप अपने दोस्तों तक वीडियो जरूर पहुंचाइए। जो भी स्टूडेंट्स नए हैं माय डियर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।